हलो फ्रेंट्स वेलकम टो और चानल फ्रेंट्स आज हम देखेंगे क्या एक पजिकरूत वसियत को याने रजिस्टर्ड विल को अधारत में चुनोती दी जा सकती है फ्रेंट्स वीडियो अंतर देखिए लाइक कमेंट शेयर कीजे और सब्सक्राइब करना न भुले तो चलिए जानेंगे वसियत एक कानूनी साधन है याने लीगल डाकुमेंट है जिसके माद्यम से वसियत करता याने जो व्यक्ति वसियत बनाता है वो व्यक्ति उसके आखरी इच्छावों को अपने नीधन पर अपनी संपत्ति के हस्तान करन के रूप में रिकॉर्ड करता है अने भारतिय पंजिकरन अधियां की धारा 18E 1908 के रूप साथ वसियत का पंजिकरन अणिवार्य नहीं है इतने भी यह सला दी जाती है कि आपको वसियत की सरलता से संबंधित सभी संदेहों को दूर करने के लिए अपनी वसियत को पंजिकरूत कराना चाहिए याने रजिस्टर कराना चाहिए हाला कि वसियत को पंजिकरूत करना उसे अबाद्य नहीं बनाता है इसे हमेशा अदालत के सामने चुनोती दी जा सकती है यहाँ भी ज़रूरी नहीं है कि पंजिकरूत वसियत मुरूतक का अंतिम वसियत नामा है अब एक नई औपंजिकरूत वस्यत भी बनाई जाती है जिसे वयद माना जाएगा और पंजिकरूत वस्यत पर प्राथा मिक्ता होगी यदि वस्यत के बारे में कोई शक है तो उसे अधालत में चुनोती दी जा सकती है यहने चैलेंज किया जा सकता है अब एक पंजिकरूत या आपंजिकरूत वस्यत को चुनोती के लिए कुछ आधार है कुछ ग्राउंड्स है अनुचित प्रभाव एक ऐसी स्तिति को संदर्वित करता है जहां आपके द्वारा किसी दिचित तरीके से कार्य करने के लिए प्रेडित किया जाता है जो आपकी सोतंतर इच्छा के विर्द या परिणाम का पर्याप्त ध्यान किये भी ना होता है अगर एक वसियत अनुचित प्रभाव के तहथ बनाया जाता है तो इसे कानून की दुष्टी से बुरा मना जाता है और अदालत के सामने चुनोती दी जाय सकती है अब धोका दड़ी और एक प्रवाड से बनाया गया वसियत अगर एक व्यक्ति को वसियत बनाने के लिए धोका दिया जाता है तो उसे अदालत में चुनोती दी जाय सकती है इस तरह से वसियत को वसियत करता कि स्वतंत्र समत्य से नहीं माना जाता है और इसे अदालत रद कर सकती है जवरदस्ती, अगर कोई वसियत आपको बल या धमकी का इस्तमाल करके बनाया गया है तो इसी वसियत अवेद है यानि इलिगल है और अदालत उसे रद कर सकती है समचित निश्पादन का आभाव यानि वसियत को वसियत करता दारा विदीवत हस्ताक्षरित होना चाहिए यानि साइन होनी चाहिए वसियत करता की वसियत कर देने वाले के हस्ताक्षर के साथ वसियत में कम से कम दो गवाव के हस्ताक्षर ने टू विटनेस होने चाहिए जिनोंने देखा है कि वसियत वसियत करता द्वारा किया गया है अगर इंगे से कोई आवशक्ता पूर्ण नहीं हुई तो वस्यत को वैद नहीं माना जाता है वस्यत शम्ता का अभाव और वस्यत करने वाले व्यक्ति को वस्यत की प्रकृती और परिणामों को समझना चाहिए वस्यत करता को पूरी तरह से समझना चाहिए कि वह सम्त्ती का किस दरह का निपतान या विभाजन कर रहा है और वह मांसिक रूप से फिट होना चाहिए निरसन वस्यत बनाने के बाद वस्यत करता खुद वस्यत को रध कर सकता है यदि वो अपने द्वारा किये गए संपत्ति के निप्टान या विभाजन से संतुष नहीं है तो वस्यत रद करना वस्यत को अमान्य बना देगा और इसे अब लागू करने युग्या नहीं माना जाएगा So friends, यह थी वस्यत के बारे में पूरी जानतारी Thank you